नमशकर दोस्तों द अफेक्टाइम में आपका स्वागत है थे न्दृक्र गिर्मीत रामरीम सिंग जिंसा वे डेरा सचा सोदा के बारे में लगातर बाक्रत कर रहे हैं हमारे सीट्या जी हैं जो पिछले पच्चिस सालों से डेरा सचा सोदा में आ रहे हैं क्या है असली सच डेरा सजा सोधा वेसिंड गुरमीत रामरेम सिंग चिंसा का यह सीधी बातचीत करके इन से जानते हैं सत्याजीद अफेक टाइं में आपका स्वागत हैं पच्छी सालों से आप डेरा सजा सोधा में आरें किसा महल लगता आश्रम में लगाता रहाते होँ जाते हैं पकी सेवा है कभी रात को भी रूकि अश्रम में बग्या के दिन रुपते हैं तो लड़कियों की शुरुक्षा कैसी रहती है मां स्थ बहुत अच्छी कभी आपने अलग तरीके का मैसूस किया हो जाका दीब बीवी जो इतना कुछ मीडिया में दिखाया जा रहा था तीन-चार साल पहले में, क्या क्याना चाओ कि उन खबरों के बारे हैं? मीडिया तो सारे फॉक्स ही है, बहुत एक शाजिश है जो अरोप संथ जी की उपर लगाया जा रहे हैं? बिल्कुल बेबनियाद फिर सच क्या है? गुरुजी का सबाब कैसा है? बहुत अच्छा जैसी इसकी तालीम है, शायद ही किसी की होगी उनका करेक्टर कैसा है? बिल्कुल हंड़ेट परसेंट सही उन्होंने किया क्या है समाज के लिए? समाज के लिए तो बहुत कुछ किया है कम से कम 47, 147 नामता भलाई के कारिया जो उन्होंने की है आपको कितना विश्वाश है गुरुजी के बहुत अपने से भी ज्यादा क्यों विश्वाश है? मतलब आपके जिंदगी में क्या बदलावाया जो आज भी आप उनके ओपर विश्वाश करते हो जिंदगी ही बदल गई यहां पराने से जिंदगी ही बदल गई क्या क्या सिखाते हैं कि बुराई से दूर रहो किसी की निंदा चुकुली ना करो मार्मता भलाई की जितनी हो सके सेवा करो परमार्त करो और सिमरन करो क्या आज उनकी जुरूरत है समाज में बहुत ज्यादा जबसे वह गए हैं समाज में नशा बढ़ गया है बुराईयां बढ़ गई है तनाव बढ़ गए है बहुत बदलाव हो गया संत जी समाज में आ जाते हैं तो क्या बदलाव होगा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा सरकार से संद जे के लिए कि जो पील के लिए आप हो सकता हो करें तो बुराइक नमिंदे अब क्या कर सकते हम दो जो बहुत बाद धन्यावाद लगातार पब्लीक के दोर अपील की जा रही है संद्धोक्टर गुरमीत राम रेम सिंचिल्सा के लिए आप लोग भी खुले दी आप से सोच या किर सच क्या है और अपनी राइक कमेंड बॉक्स में डालते रही है देखते रही है देफेक्टाइब बहुत बदनेवाद लिए